Hello guys, welcome back to this channel. So friends, Indian market में ट्वेल्थ सितंबर को वीवो की तरफ से Vivo T3 ultra smartphone launch होने वाला है, जो कि वीवो की टी सीरीज़ का काफ़ी प्रीमियम डिवाइस रहेगा। और ये स्मार्टफोन गाइस काफ़ी बढ़िया फीचर्स भी कैरी करने वाला है। और आज की इस वीडियो में हम Vivo T3 ultra smartphone को Vivo V40 5G smartphone से कंपेयर करेंगे, because friends आपको price Vivo T3 ultra smartphone की थर्टी थाउजेंड के अराउंड देखने को मिलेगी और Vivo V40 smartphone under thirty five thousand rupees में देखने को मिल जाता है। सो देखते हैं दोनों स्मार्टफोन में क्या कुछ डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। बट वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना एंड ऑफकोर्स गाइस चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लेना। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन की बात करें तो आपको दोनों स्मार्टफोन में डिज़ाइन वाइज कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, because Vivo T3 ultra और Vivo V40 दोनों स्मार्टफोन का सेम डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। इवन आपको बैक साइड पे ग्लास प्रोटेक्शन दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। दोनों स्मार्टफोन प्लास्टिक फ्रेम के साथ आते हैं, लेकिन Vivo V40 smartphone में I P sixty eight rating दी गई है और आपको Vivo T3 ultra smartphone में I guess I P sixty five rating देखने को मिलेगी। स्पेसिफिकेशन में गाइस सबसे पहले डिस्प्ले के बारे में बात करें तो आपको Vivo V40 smartphone में सिक्स पॉइंट सेवन एट इंचेस का एक वन पॉइंट फाइव के रेजोल्यूशन वाला three D curved AMOLED panel देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको ten bit colours H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिलेगा और इसमें गाइस वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ पर फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड नीट्स की पीक ब्राइटनेस भी दी गई है और आपको Vivo T3 ultra smartphone में भी सेम डिस्प्ले स्पेक्स देखने को मिल जाएंगे। डिस्प्ले में कोई भी डिफरेंस नहीं होने वाला है, तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको दोनों स्मार्टफोन में सेम देखने को मिलेगी। बट दोस्तों परफॉर्मेंस में आपको दोनों स्मार्टफोन में काफ़ी बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, because friends Vivo V40 smartphone में स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि फोर नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बेस्ड है। और इसके बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो ये आठ लाख के आसपास देखने को मिलते हैं। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको डिसेंट देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर L P D D R four X RAM U F S two point two storage दी गई है। But Vivo T3 ultra smartphone में आपको मीडियाटेक की तरफ से Dimensity ninety two hundred plus chipset देखने को मिलेगा। रेफरेंस के लिए बता दूंगा इसके अंततु स्कोर आपको Vivo V40 smartphone से डबल देखने को मिलेंगे। I mean यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स मिलियन तक अंततु स्कोर देखने को मिल जाते हैं। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा क्रेजी देखने को मिल जाएगी। हैवी गेमिंग के लिए Vivo T3 ultra smartphone काफ़ी तगड़ा होने वाला है और इसमें आपको L P D D R five X RAM और U F S four point zero storage भी देखने को मिलने वाली है। बाकी फ्रेंड्स दोनों smartphone out the box Android fourteen पर देखने को मिल जाते हैं और दोनों में आपको तीन साल के मेजर ओएस अपडेट्स भी देखने को मिलेंगे। कैमरा के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, because friends Vivo T3 ultra smartphone में रियर साइड पे आपको डुअल कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा और Vivo V40 smartphone में भी डुअल कैमरा का सेटअप आता है। और Vivo V40 smartphone में आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का सैमसंग मेन सेंसर देखने को मिल जाएगा, जो कि ओ I S के साथ आता है और इसमें गाइज आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का ही अल्ट्रावाइड सेंसर देखने को मिलेगा।
बाकी यहाँ पर 4K 60 FPS तक आप मैक्स वीडियो शूट कर पाओगे। और फ्रंट की बात करें तो यहाँ पर भी 50 मेगापिक्सल का सेंटर पंचोल सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और इसके फ्रंट कैमरा से भी आप 4K 30 FPS video record कर पाओगे। लेकिन Vivo T3 ultra smartphone में 50 megapixel Sony IMX 921 OIS main camera देखने को मिलेगा। और ये सेंसर गाइज हमें Vivo V40 Pro smartphone में देखने को मिलता है। काफ़ी बढ़िया कैमरा सेंसर है, कैमरा क्वालिटी आपको काफ़ी औसम देखने को मिल जाएगी। और इसमें गाइज आपको एट एम पी का अल्ट्रावाइड सेंसर देखने को मिलेगा। बाकी फ्रंट पे अगेन 50 मेगापिक्सल का सेंटर पंचोल सेल्फी कैमरा आता है। और स्मार्टफोन के रियर कैमरा से आप 4K 60 FPS video shoot कर पाओगे, लेकिन फ्रंट पे आपको 4K 30 FPS video recording का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है, because दोनों स्मार्टफोन में आपको 5500 एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी। तो बैटरी बैकअप आपको दोनों स्मार्टफोन में ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल जाएगा, because processor भी दोनों स्मार्टफोन में फोर एन एम फैब्रिकेशन पर देखने को मिलते हैं। तो बैटरी ड्रेन आपको सेम ही देखने को मिलेगा और दोनों स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए 80 वोट की वाइड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। ओवरऑल गाइस कंक्लूजन की बात करें तो Vivo V40 smartphone में आपको फीचर्स सही देखने को मिल जाते हैं, लेकिन friends Vivo T3 ultra smartphone ज़्यादा ग्रेट वैल्यू लेकर आएगा, because यहाँ पर आपको कैमरा सेंसर परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है और बाकी फीचर्स भी आपको Vivo V40 smartphone के इक्वल देखने को मिलते हैं। इवन गाइज आपको प्राइस भी Vivo T3 ultra smartphone की कम देखने को मिलेगी। सो नो डाउट यहाँ पर Vivo T3 ultra smartphone winner निकल कर जाता है। तो फिलहाल दोस्तों ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी दोनों स्मार्टफोन के रिगार्डिंग। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना एंड ऑफकोर्स गाइज सो फिलहाल दोस्तों यह कुछ इन्फॉर्मेशन थी Vivo T3 Ultra and Vivo V40 smartphone के रिगार्डिंग। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना and of course guys channel पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.